गोयाना के राश्पती, डॉक्टर महांबाद इरफान अरिली जी, सुरिनाम के राश्पती, श्री चंद्री का प्रशाद संतोगी जी, मद्य प्रदेश के राजपाल, श्री मंगुबाय पटेल, मुख्यमंत्री सिविरासी चववान, विदेश मंत्री स्रीयाईश जय संकरजी, मंत्री मंडल के अन्य सहयोगी गाण, और प्रवाशी भारती दिवस सम्मेलन में, विश्व भर्चे पधारे मेरे प्रिय भाईयों और बहनों. आप सभी को 2023 की मंगल कामना है, करीब चार वर्षों के बाद, प्रवाशी भारतीय दिवस सम्मेलन एक बार फिर अपने मुल स्वरूप में, अपनी पूरी भव्यता के साथ हो रहा है. अपनों से आमने सामने की मुलाकात का, आमने साने की बात का अपना अलग ही आनन्द भी होता है, और उसका महत्पवी होता है, मैं आप सभी का एक सो तीस करोड भारत वासियों की और से अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। भाई और बहनों, यहां उपस्तित प्रतेट प्रवासी भारतिय अपने अपने खेत्रों में, और साधरन उपलब्धियों के साथ, अपने देश की माटी को नमन करने आया है। और यह प्रवासी भारतिय सम्मेलन, मद्यपरदेश की उस धर्ती पर हो रहा है, जिसे देश का रदयक्षेत्र कहा जाता है। MP में मा नर्दा का जल, यहां के जंगल, आदिवासी परंपरा, यहां का अध्यात्मा, ऐसा कितना कुछ है जो आपकी इसी आत्रा को अविश्मन निये बनाएगा। अभी हाली में पास ही उज्जेन में भगवान महाकाल के महालोग का भी भव्य और दिव्य विस्तार हुआ है। मैं आशा करता हूँ, आप सब वहाँ जाकर भगवान महाकाल का अशिरवाद भी लेंगे, और अध्वूत अनुभों का हिस्सा भी बनेंगे। साथियों, वैसे हम सभी अभी जिस शहर में हैं, वो भी अपने आप में अध्वूत है। लोग कहते हैं कि इंदोर एक शहर है, लेकिन मैं कहता हूँ, इंदोर एक दौर है। ये वो दौर है, जो समय से आगे चलता है, फिर भी विरासत को समेटे रहता है। इंदोर ने स्वत्तता के ख्षेत्र में देश में एक अलग पहचान सापित की है। खाने पिने के लिए अपन इंदोर, अपन का हिंदोर, अपन का इंदोर देशी नहीं, पुरी दुनिया में लाजवाब है। इंदोरी नमकिन का स्वाद यहां के लोकों के यहां पर जो वह का पैशन है। साबू दाने की खिचडी, कचोरी समोसे सिकंजी, जिसने भी इसे देखा, उसके मुह का पानी नहीं रुका। और जिसने इने चखा, उसने कहीं और मुढ कर नहीं देखा। इसी तरह 56 दुकान तो प्रसिद हाई ही, सराफा भी महतुपून है। यही वजह है कि कुछ लोग इंदोर को स्वच्छता के साथ साथ स्वाद की राजधानी भी कहते हैं। मुझे भी स्वास है, यहां के अनुभव आप खुद भी नहीं भूलेंगे और वापस जाकर दूसरों को यहां के बारे में बताना भी नहीं भूलेंगे। यहां के बारे में बारे मात्व करण लिए। मैं ट्रवाचिव प्रवाचि भार्तिय दिवस इस प्रवाचिव में बच्वाच्छ अपर लेटेंगे। प्रवावेट हूए अपीट है लिझ अपीट तो अप्रुडन अप्रुदेब आफ एम अप्र इचानवर्णान का विंड हो ते सबस्टर्वाइब। कि अजोरियो एर इड़ू काल आजिद विनिज गवारति हैं अजुडेंडर इनि आटी अजुडें यूड काल वह लुड यार्ट वार्थ विश्ट अजूस की झाल नुडेंडी यूड बाया़ क्वा लुड़ ए घूडू बवह इंजूरी ऑटमगाने रूंट पर बाई यू पीपर गाई साथियों हमारे यहां कहा जाता है स्वदेशो भुवनत्रयम अर्थात हमारे लिए पुरा समसार ही हमारा स्वदेश है मनुष्य मात्र ही हमारा बंदू बांदव है इसी वैचारिक बुनियाद पर हमारे पुर्वजों ने भारत के सांस्कृतिक विस्तार को आकार दिया था हम दुनिया के अलग-अलग कौनों मगे हमने सब्यताओं के समाघं के अने अन्त संभावनाओं को समझा हमने सद्यों पहले वैच्छिव व्यापार के असाधान परंपरा शुरू की थी हम असीम लगने वाले समंदरों के पार गए अलग-अलग देशों अलग-अलग सब्यताओं के बीच व्यावसाई सम्मन कैसे साजी सम्रुधी के रास्ते खोड़ सके भारतियों और भारतियों ने करके दिखाया आज अपने करोडों प्रवासी भारतियों को जब हम ग्लोबल मैप पर देखते हैं तो कई तस्वीरें एक साथ उभरती हैं दुनिया के इतने अलग-अलग देशों में जब भारत के लोग एक कॉमन फैक्टर की तरह दिखते हैं तो वसुधय कुटम कम की निभावना उसके शाक्षा दर्शन होते हैं दुनिया के किसी एक देश में जब भारत के अलग-अलग प्राम्तों अलग-अलग छेत्रों के लोग मिलते हैं तो एक भारत त्रेश्ट भारत का सुखद एहसास भी होता है दुनिया के अलग-अलग देशों में जब सबसे शांत्य प्रिय लोक्तांत्रिक और अनुशासित नागरिकों की चर्चा होती हैं तो मदर अब डेमोक्रसी होने का भारतिय गव्रव अनेक गुना बढ़ जाता है और जब हमारे इन प्रवासी भारतियों की योगदान का विश्व आकलन करता है तो उसे ससक्त और समर्थ भारत इसकी आवाज शुनाई देती है इसलिए ही तो मैं आप सभी को सभी प्रवासी भारतियों को विदेशी धर्ती पर भारत का राष्ट दूत ब्रेंड एंबेसेडर कहता हूं सरकारी व्यवस्ता में राजदूत होते हैं भारत की महान विर्यसत में आप राष्ट दूत होते हैं friends your role as India's brand ambassador is diverse you are brown ambassadors ambassadors of making India you are brand ambassadors of yoga and Ayurveda you are also brand ambassadors from India's cottage industries and handicrafts at the same time you are also brand ambassadors of India's millets you would already know that 2023 has been declared by the United Nations at the International Year of Millets I appeal to you to take some millets products we do while returning you also have another important role to play in this rapidly changing times you are the people will address the world's desire to know more about India today the whole world is waiting and watching India kindly with great interest and curiosity it is important to understand why I am saying this on the one of the countries that have you have introduced the वारत विकास की जो गती प्राप्त की हैं में आति जहादार्ण है अभूत्पूर्व और्पूर्व हैं जब भारत कोविट महामारी के बीच कुछ महिनों में ही स्वदेशी वैक्सिन बना लेता है जब भारत अपने नागरिकों को 220 करोड से ज्यादा वैक्सिन डोज मुप्त लगाने का रेकॉर्ड बनाता है जब वैश्वीक अस्तिर्था के बीच भी भारत विश्व की उभरती अर्थेववस्ता बनता है जब भारत विश्व की बड़ी एकोनमी से कॉंपिट करता है तौप फाइव एकोनोमी में शामिल होता है जब भारत दुनिया का त्कारिजीजड सबसे बड़ा स्टारट अप इकोसिस्टम मनता है जब मोंबाईल मैनुफेक्टिरिंग जैसे क्षेत्रों में, इलेक्टानिग मैनुफेक्टिरिंग जी में मेक इन इंडिया का डंग का बसता है जब भारत अपने दम पर टेजस फाइटर फ्लेंड एरकाप्ट केरियर आयने स्विक्राम और अरिहंत जैसी नुकलियर सब्मरीन बनाता है तो स्वाभाविक है दुनिया और दुनिया के लोगों में कुरियोसिटी होती है कि भारत क्य कर रहा है कैसे कर रहा है लोग जानना चाहते हैं कि भारत की स्पीड क्या है स्केल क्या है भारत का फ्यूचर क्या है इसी तरह जब कैस्ट लेस एकोनामी की बात होती है फिंटक की चर्चा होती है तो दुनिया यह देखकर है रात में है कि विश्व के 40 परसेंट रियल ट्रांजिक्शन भारत में होते हैं जो स्पेस के फ्यूचर की बात होती है तो भारत की चर्चा स्पेस टेक्नोलोजी के मोस्ट एडवांस देश्व में होती है भारत एक बार में सो सो सेटलाइट लॉंच करने का रिकॉर्ड बना रहा है सौफ्वेर और डिजिटल टेक्नोलोजी के खेत्र में हमारी ताकत दुनिया देख रही है आप पैसे बहुत से लोग भी इसका बहुत बड़ा जरिया है भारत का ये बढ़ता हुआ सामर्थ भारत का ये तमखम भारत की जुड़ों से जुड़े हर व्यक्ति का स्षीना चौड़ा कर देता है वैश्विक मंजपर आज भारत की आवाज भारत का संदेश भारत की कही बात एक अलग ही माइने रखती है भारत की ये बढ़ती है ताकत आने वाले दिनों में और जादा बढ़ने वाली है और इसलिए भारत के प्रती जिग्या साथ भारत के प्रती क्रियोसिटी भी और बढ़ेगी और इसलिए विदेश में रहने वाले भारतिय मुल्के लोगों की प्रवासी भारतियों की जिम्मेदारी भी बहुत बढ़ जाती है आपके पास आज भारत के बारे में जितनी व्यापक जानकारी होगी उतना ही आप दूसरों को भारत के बढ़ते सामरते के बारे में बता पाएंगे और तथ्यों के अधार पर बता पाएंगे मेरा आग्रह है कि आपके पास कल्चरल और स्पिरिचल जानकारी के साथ साथ भारत की प्रगती की अपडेटेड इंफर्मेशन होनी चाहिए साथियों आप सबको ये भी पता है इस वर्ष भारत दुनिया के G20 समुह की अत्यक्षताभी कर रहा है भारत इस जिम्मेदारी को एक बड़े आउसर के रुप में देख रहा है हमारे लिए ये दुनिया को भारत के बारे में बताने का अउसर है ये दुनिया के लिए भारत के अनुभावों से सीखने का पुराने अनुभावों से सस्टेनेबल फ्यूचर की दिशात ताय करने का अउसर है हमें जी ट्विंटी केवल एक डिप्लोमेटिक इवेंट नहीं बलकि जन भागीदारे का एक अइतिहासिक आवेजन बना रहा है इस दोरान विश्व के विभिन देश भारत के जन जन के मन में अतित्री देवो भव की भावना का दर्शन करेंगे कि आप भी अपने देश से आ रहें प्रतिनीजियों से मिलकर उन्हें भारत के बारे में बता सकते हैं इससे उन्हें भारत पहुंचने से पहले ही अपनत्व और स्वागत का एहसास होगा साथियों और मैं तो यह भी कहूंगा कि जब G20 समीट में क्योंकि कोई 200 मिटिंग होने वाली है हिंदुस्तान के अलग अलग शहरों में जाने वाले वापिस जाने के बाद वहां पर रहने वाले प्रवासी भारतियों उनको बुलाएं भारत में गए थी तो कैसा रहा उनके अनुभव सुने मैं समयता हूं कि उनके साथ हमारे बंधन को और मजबूत करने के लिए आउसर बन जाएगा साथियों आज भारत के पास नकेवल दुनिया के नौले सेंटर बनने का बलकी स्कील केपिटल बनने का सामर्थ भी है आज भारत के पास सक्षम युवाओं के एक बड़ी तादाद है हमारे युवाओं के पास स्कील भी है बैल्यूज भी है और काम करने के लिए जरूरी जज़बा और इमानदारी भी है भारत की ये स्कील केपिटल दुनिया के विकास का एंजिन बन सकती है भारत में उपस्तित युवाओं के साथ ही भारत की प्रात्विक्ता वो प्रवासी युवा भी है जो भारत से जुड़े हैं हमारे नेक जनरेशन युवा जो विदेश पे जन में हैं वही पले बड़े हैं हम उन्हें भी अपने भारत को जानने समझने के लिए कई अउसर दे रहे हैं नेक जनरेशन प्रवासी वाओं में भी भारत को लेकर उत्सा बढ़ता चला जा रहा है वो अपने माता-पिता के देश के बारे में जानना चाहते हैं अपनी जड़ों से जुड़ना चाहते हैं यह हम सब की जिम्मेदारी है कि हम युवाओं को नवकेवल देश के बारे में गहराई से बताएं बलकि उन्हें भारत दिखाएं भी पारंपारिक बोथ और आधुनिक नजर के साथ यह युवाओं फ्यूचर वर्ल को भारत के मारे में कहीं ज्यादा प्रभावी डंग से बता पाएंगे जितनी युवाओं में जिग्या सब बढ़ेगी उतना ही भारत से जुड़ा परियतन बढ़ेगा भारत से जुड़ी रिसर्च बढ़ेगी भारत का गवरो बढ़ेगा यह युवाओं भारत के विभिन परवों के दोरान प्रसित मेलों के दोरान आ सकते हैं या फिर बुद्ध सरकीर रामायन सरकीर का लाप उठा सकते हैं वो आजाधी के अमर्त महोचव के तहट होरे कारकमों में भी जुड़ सकते हैं जाधियों मेरा एक और सुझाव है कई देशों में भारत से प्रवाशी कई सद्यों से जाकर बसे हैं भारतिय प्रवासियों ने वहां के राष्ट के निर्मान में अपने असाधरन योगदान दिये हैं हमें इनकी लाइथ उनके स्ट्रगल्स और उनके एच्विमेंट्स को डॉक्पिमेंट करना चाहिए हमारे कई भुजुर्गों के पास उस जमाने की कई मेमरीज होगी कि मेरा आग्र है कि उनिवर्सिटी के माध्यम से हर देश में हमारे डायस्फोरा के हिस्ट्री पर ऑडियो वीडियो या लिखी डॉक्यमेंटिशन के प्रयास किये जाए कि साथ्यों कोई भी राष्ट कि उसमें निष्ठा रखने वाले हर व्यक्ति के दिल में चीवीत रहता ह है कि यहां भारत से कोई व्यक्ति जब विदेश जाता है और उसे वहाँ एक भी भारतिय मुलक व्यक्ति तो यह व्यक्ति मिल जाता है तो उसे लगता है तो उसे पूरा भारत मिल गया यानि आप जहां रहते हैं भारत को अपने साथ रखते हैं बीते आठ वर्षों में देश ने अपने डायस्फुरा को ताकत देने के लिए हर संबहु प्रयास किया है आज भारत का ये कमिट्मेंट है कि आप दुनिया में कहीं भी रहेंगे देश आपके हितों और अपेख्षाओं के लिए आपके साथ रहेगा मैं गयाना के राश्पती जी और सुरिनाम के राश्पती जी का भी रुदैस से आभार व्यक्त करता हूं भिनंदन करता हूं कि इस महत्वपुन समारों के लिए उन्होंने समय निकाला और उन्हें जितनी बाते आज हमारे सामने रखी है वे वाकई बहुत उप्योगी है और मैं उनको विश्वाद दिलाता हूं कि जन सुजाओं को उन्होंने रखा है उस पर भारत जरूर खरा उतरेगा मैं गयाना जी के राजपती जी का भी बहुत आभारी हूं कि उन्होंने आज काफी पुरानी यादें साजा की कि जब मैं गया ना गया तो मैं कुछ भी नहीं था मुख्यमंद्र भी नहीं था और तब का नाता उन्होंने याद करके निकाला मैं उनका बहुत बहुत आभारी हूं मैं फिर एक बार आप सभी प्रवासि भारती दिवस के लिए यह समारों में आये बीच के की गैप के बा Baptist मिलने का मोका मिला ला है मेरी तरफ से आपको अनेक अनेक शुपर कामणाय हैं कि बहुत लोगों से मिलना होगा बहुत लोग जानने को मिलेगी आ जिससे ले कि उन्स मुर्तियों को ले करके फिर अपने कारक्षेत्र में लोटेंगे अपने रिस्पेक्टिव कंट्री में जाएंगे मुझे विश्वास है कि भारत के साथ जुडाओं का एक नया यूग शुरू होगा मेरी आपको बहुत बहुत शुब कामनाई धन्यवाद